किया गया है, जो आने वाले दो महीने में अपनी रिपोर्ट सौंपेगी कि एनटीए में किस प्रकार के सुधार की जरूरत है। इससे पहले कल रात ही केंद्र सरकार ने पेपर लीक मामले पर बनाए गए कानून पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है, जिसके बाद ये कानून अब देश में लागू हो गया।
केंद्र सरकार ने पेपर लीक और नकल पर नकेल कसने के लिए अपनी प्रतिबद्धता जताई है। शिक्षा मंत्रालय ने परीक्षाओं के पारदर्शी, सुचारू और निष्पक्ष संचालन को सुनिश्चित करने के लिए विशेषज्ञों की एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया। इस समिति में सात सदस्य शामिल हैं। समिति के अध्यक्ष इसरो के पूर्व प्रमुख डॉक्टर के राधाकृष्णन होंगे। इसके अलावा एम्स के पूर्व निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया, हैदराबाद विश्वविद्यालय के वीसी प्रोफेसर बी जे राव, आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर के राममूर्ति, पीपल स्ट्रॉन्ग सह संस्थापक पंकज बंसल, आईआईटी दिल्ली के डीन स्टूडेंट्स अफेयर प्रोफेसर आदित्य मित्तल और संयुक्त सचिव शिक्षा मंत्रालय गोविंद जायसवाल समिति के सदस्य हैं। समिति को दो महीने में अपनी रिपोर्ट देनी होगी। समिति परीक्षा प्रक्रिया के तंत्र में सुधार, डेटा सुरक्षा प्रोटोकॉल में सुधार, एनटीए की संरचना और कार्य प्रणाली पर सिफारिशें करेंगी। परीक्षाओं के पारदर्शी संचालन के लिए समिति। शिक्षा मंत्रालय ने विशेषज्ञों की एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया। समिति में सात सदस्य शामिल। समिति के अध्यक्ष इसरो के पूर्व प्रमुख डॉक्टर के राधाकृष्णन होंगे। समिति में एम्स के पूर्व निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया, हैदराबाद विश्वविद्यालय के वीसी प्रोफेसर बी जे राव, आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर के राममूर्ति, पीपल स्ट्रॉन्ग सह संस्थापक पंकज बंसल, आईआईटी दिल्ली के डीन स्टूडेंट्स अफेयर प्रोफेसर आदित्य मित्तल, संयुक्त सचिव शिक्षा मंत्रालय गोविंद जायसवाल शामिल। समिति को दो महीने में अपनी रिपोर्ट देनी होगी। समिति परीक्षा प्रक्रिया के तंत्र में सुधार, डेटा सुरक्षा प्रोटोकॉल में सुधार, समिति एनटीए की संरचना और कार्यप्रणाली पर सिफारिशें करेगी। शिक्षा मंत्रालय की ओर से गठित विशेषज्ञों की उच्च समिति के गठन का केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने स्वागत किया। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लिखा कि पारदर्शी, छेड़छाड़ रहित और शून्य त्रुटि वाली परीक्षाएं एक प्रतिबद्धता है। विशेषज्ञों की उच्च स्तरीय समिति का गठन परीक्षा प्रक्रिया की दक्षता में सुधार, सभी संभावित कदाचारों को समाप्त करने, डेटा सुरक्षा प्रोटोकॉल को मजबूत करने और एनटीए में सुधार समेत कई कदमों की श्रृंखला में पहला कदम है। छात्रों का हित और उनका उज्जवल भविष्य हमेशा हमारी सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता रहेगी। पेपर लीक को रोकने के लिए केंद्र सरकार ने लोक परीक्षा कानून 2024 भी लागू कर दिया है। इस कानून को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मंजूरी दे चुकी हैं। आइए आपको बताते हैं आखिर क्या है एंटी पेपर लीक कानून। पेपर लीक को रोकने के लिए लोक परीक्षा कानून 2024 लागू। यूजीसी, यूपीएससी, एसएससी, रेलवे भर्ती, बैंकिंग जैसे परीक्षाओं के पेपर लीक से संबंधित है कानून। ऐसा करने वाले अपराधियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई के लिए लाया गया है कानून। सार्वजनिक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम कानून 2024 नाम दिया गया। इस साल के फरवरी महीने में कानून को पारित किया गया। कानून के मुताबिक मामले में दोषी पाए जाने वाले व्यक्ति को 10 साल की सजा।
कानून के मुताबिक एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया जा सकता है। दूसरे कैंडिडेट के स्थान पर परीक्षा देने पर भी जुर्माना। दूसरे कैंडिडेट के स्थान पर बैठने वाले को तीन से पांच साल की जेल होगी। दस लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया जाएगा। परीक्षा गड़बड़ी मामले में संस्थान का नाम आने पर वो भी दोषी। उस संस्थान से परीक्षा का पूरा खर्चा वसूला जाएगा। संस्थान की संपत्ति भी कुर्क की जा सकती है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी उन पंद्रह छात्रों के लिए 23 जून यानी रविवार को मेडिकल में प्रवेश की राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा नीट यूजी का फिर से आयोजन करेगा, जिन्हें छह केंद्रों पर समय की बर्बादी की वजह से ग्रेस मार्क्स प्रदान किए गए थे। ब्यूरो इनपुट्स के साथ निशांत सौरभ की रिपोर्ट, DDNews.
तो शिक्षा मंत्रालय ने जो आज हाई लेवल कमेटी के गठन का ऐलान किया है, उसके क्या कुछ काम होगा, किस प्रकार की उसकी जिम्मेदारी होगी, आइए तथ्यों के साथ आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि वो समिति क्या करेगी। पारदर्शी परीक्षाओं के लिए उच्च स्तरीय समिति बनाई गई। इसका जो पहला काम है, परीक्षा प्रक्रिया के तंत्र में सुधार। परीक्षा प्रक्रिया के तंत्र में सुधार, संपूर्ण परीक्षा प्रक्रिया का विश्लेषण करना इस समिति की जिम्मेदारी होगी। उसके आधार पर प्रणाली की दक्षता में सुधार करने की कोशिश होगी और कैसे इस दिशा में आगे बढ़ा जाए वो सुझाव भी देने होंगे। संभावित उल्लंघन को रोकने के लिए उपाय सुझाना होगा, क्या संभावनाएं हो सकती हैं, किस प्रकार से ब्रीच हो सकती है सुरक्षा, उसको लेकर सुझाव देना होगा। इसी प्रकार से एनटीए की एसओपी जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं उसकी गहन समीक्षा करना होगा कि जो इन्होंने एसओपी बनाया हुआ है वो कहीं पे कुछ गलत या कमियां, उसमें सुधार की गुंजाइश तो नहीं है। एसओपी का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए सुझाव देना होगा, यानी हर स्तर पर एसओपी का पालन हो उसके लिए सुझाव सुझाना भी इस समिति की जिम्मेदारी होगी। तो परीक्षा प्रक्रिया के तंत्र में एक तरीके से सबसे बड़ा सुधार कैसे करना उसका जिक्र किया गया। दूसरा क्या है, डेटा सुरक्षा प्रोटोकॉल में सुधार। यह समिति क्या करेगी, डेटा सुरक्षा प्रोटोकॉल में सुधार के लिए अपनी जांच करेगी। उसके तहत एनटीए की मौजूदा डेटा सुरक्षा का मूल्यांकन करना यह सबसे पहला काम है। समझना पड़ेगा कि आखिर ये प्रक्रिया इस वक्त एनटीए की है क्या। उसके बाद में एनटीए की जो जो मूल्यांकन कर लेगी, मौजूदा डेटा सुरक्षा में सुधार के लिए उपाय सुझाएगी ये समिति कि आखिर उनको जो समझ में आएगा क्या कमियां हैं, क्या गलतियां हैं, कहां पे सुधार की गुंजाइश है, वो सुझाव दिए जाएंगे। विभिन्न परीक्षाओं के लिए पेपर सेटिंग की जांच की जाएगी कि आखिर कहीं वहां पर विभिन्न चरणों में कमियां या खामियां तो नहीं है। पेपर सेटिंग को लेकर जांच की जाएगी, वो समझेगी समिति। पेपर सेटिंग की अन्य प्रक्रियाओं की भी जांच होगी, सिर्फ पेपर सेटिंग नहीं बल्कि उसके तहत जो पूरी प्रक्रिया है, पूरी व्यवस्था है, उसमें कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है। पेपर सेटिंग में सुधार की सिफारिशों को भी किया जाएगा, जो उसको समझ में आएगा समिति को वो सिफारिशें भी की जाएंगी समिति के माध्यम से। तो दो महत्वपूर्ण चीजें हुई। तीसरी क्या है, एनटीए की संरचना और उसकी कार्य प्रणाली को समझना, उस तरीके में क्या दिक्कतें हैं वो समझेगी ये समिति। एनटीए की संगठनात्मक संरचना पर सुधार को सुझाव देगी कि आखिर कहां पर उसमें जो उसकी पूरी कार्यप्रणाली है या संगठनात्मक जो व्यवस्था है उसमें कहां सुधार की गुंजाइश है।
एनटीए की कार्यप्रणाली में सुधार कहां पे करना है, इस बात को बताने की जिम्मेदारी भी इस समिति के पास होगी, जो कि अपनी दो महीने में रिपोर्ट देगी। प्रत्येक स्तर पर जिम्मेदारी स्पष्ट रूप से परिभाषित की जाएंगी। जो जो व्यक्ति जिन जिन जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं उनकी जिम्मेदारी स्पष्ट होगी, उसकी परिभाषा स्पष्ट होगी और उसी प्रकार से उसकी अकाउंटेबिलिटी भी तय की जाएगी। यह लिखा पढ़त में तय होगा। वर्तमान शिकायत निवारण प्रणाली का आकलन भी किया जाएगा इस समिति के माध्यम से। जो भी जो एक तरीके से रिड्रेसल पूरा फोरम है, वो शिकायत निवारण प्रणाली जो है वो आखिर क्या उसका मूल्यांकन होगा और शिकायत निवारण प्रणाली में सुधार की पहचान करेगी ये समिति कि आखिर कहां पर सुधार की गुंजाइश है और उसके आधार पर वो एक तरीके से सिफारिश भी करेगी कि साहब इस पूरी प्रक्रिया में यहां पे सुधार की गुंजाइश है, किसी को कोई शिकायत है तो वो यहां पर शिकायत करे, उसकी शिकायत सुनी जाए, उस पर सही प्रकार से काम हो, इस बात की जिम्मेदारी भी ये उच्च स्तरीय समिति के माध्यम से किया जाएगा। तो ये अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण है कि जो हाई लेवल कमेटी बनाई गई है वो किन किन चरण पे काम करेगी और कैसे सुधार के लिए आगे अपनी सिफारिश देगी। तो और उसमें जाने वाले तमाम लोग भी समाहित किए गए। इस विषय पे हम आगे चर्चा भी करेंगे। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं।
पाव भाजी।
पाव भाजी को फेवरेट।